नमस्कार दोस्तों। दोस्तों पौराणिक कथाओं और हमारे शास्त्रों में ये माना जाता है कि कृष्ण भगवान की आठ पत्नियां थी और अस्सी पुत्र थे, यानी एक पत्नी से दस दस पुत्र हुए थे। आज हम इन्हीं पत्नियों का जिक्र इस कहानी में करेंगे। सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा rukmini जी की। mahabharat के अनुसार श्री कृष्ण ने rukmini का हरण करके उनसे विवाह किया था। विदर्भ के राजा भीषक की पुत्री rukmini भगवान कृष्ण से प्रेम करती थी और उनसे विवाह करना चाहती थी। rukmini के पांच भाई थे, रुक्म, रुक्मरथ, रक्मबाहु, रक्मकेश और रक्ममाली। rukmini सर्वगुण संपन्न थी और बहुत ही खूबसूरत थी। उनके माता पिता भी हालांकि कृष्ण के साथ विवाह करना चाहते थे, लेकिन रुक्म चाहता था कि उसका विवाह चेदीराज शिशुपाल के साथ हो। इसी कारण श्री कृष्ण को rukmini का हरण करके उससे विवाह करना पड़ा। rukmini के जो दस पुत्र हुए उनके नाम हैं प्रद्युम्न, चारुदेष्ण, चारुदेह, सुचारु, विचारु, चारु, चारुगुप्त, चंद्रचारु और चारुचंद्र। दूसरे नंबर पर अगर हम श्री कृष्ण की पत्नी की बात करते हैं तो satyabhama का नाम आता है। satyabhama सत्यजीत की पुत्री थी। सत्यजीत को शक्ति सेन के नाम से भी जाना जाता था। satyabhama के पुत्रों के नाम थे भानु, सुभानु, स्वरभानु, प्रभानु, भानुमान, चंद्रभानु, वृद्धानु, अतिभानु, श्रीभानु और प्रतिभानु। तीसरे नंबर पर सत्या आती हैं। सत्या राजा कौशल की पुत्री थी। उनके बेटों के नाम थे वीर, अश्वसेन, चंद्र, चित्रगु, वेगवाग, वृष, आम, शंकु, वशु और कुंत। चौथे नंबर पर श्री कृष्ण की पत्नी आती हैं जामवंती। जामवंती निषाद राजा जामवन की पुत्री थी। जामवन उन गिने चुने पौराणिक पात्रों में से एक थे जो रामायण और mahabharat दोनों काल में उपस्थित थे। जामवंती के पुत्र सांब, सुमित, पुरुजित, सत्यजित, सहस्त्रजित, विजय, चित्रकेतु, वासमानु, द्रविण और कृतु थे। पांचवें नंबर पर श्री कृष्ण की पत्नी आती है कालिंदी। कृष्ण की पत्नी कालिंदी खांडव वन में रहने वाली थी। यहीं पर पांडवों का इंद्रप्रस्थ बना था। कालिंदी के पुत्रों के नाम थे श्रुत, कवि, वृष, वीर, भद्र, सुबाहु, दर्श, पूर्णमास, सोमक और शांति। छठे नंबर पर लक्ष्मणा आती हैं। मद्र कन्या लक्ष्मणा वृषसेना की पुत्री थी। लक्ष्मणा के पुत्रों के नाम थे प्रघोष, गात्रवान, सिंह, बल, प्रबल, उद्धव, महाशक्ति, सह, ओज और अपराजित। सातवें नंबर पर मित्रविंदा आती हैं। मित्रविंदा अवंतिका की राजकुमारी थी। मित्रविंदा के पुत्रों के नाम कृश, हर्ष, अनिल, ग्रथ, वर्धन, अन्नाद, महांश, पावन, वहिन और श्रुधि थे। आठवें नंबर पर भद्रा आती हैं। ये कृष्ण की अंतिम पत्नी थी। भद्रा के कई कन्या थी और भद्रा के पुत्रों के नाम थे संग्रामजीत, व्रतसेन, सूर, प्रहरण, अपराजित, अरिजित, जय, सुभद्र, वाम, आयु और सत्यक। इसके अलावा श्री कृष्ण की सोलह हजार सौ और पत्नियां बताई जाती हैं। इन सोलह हजार सौ कन्याओं को भी श्री कृष्ण ने नगासुर राक्षस का वध करके उसे मुक्त कराया था और उनकी इच्छा पर श्री कृष्ण ने इनसे विवाह किया था, क्योंकि इन सभी कन्याओं ने श्री कृष्ण को पति के रूप में मान लिया था। दोस्तों, आज की कहानी में इतना ही। अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, खुश रहें। धन्यवाद।